गुड मॉनिंग एवरिवन कैसे हैं आप लोग उमीद करती हो सबी अच्छी होंगे तो मेरे जो सब्सक्राइबर है वो जानती होंगे कि मेरे हस्बिन का दिया हुआ है ट्विटी डेज चैलेंज जल रहा है बेकफास्ट और लंच का और आज है उसका डे फॉर और कोई भी अ पहले श्राद के लिए खाना बना रही हूं उसमें मैंने हल्वा और रोटियां बनाई है अपने पतिदेव के लिए मैं आज का जो भी ब्रेकफास्ट और लंच है वो बनाऊंगी तो चलिए देखते हैं आज क्या बनता है खाना कुछ ऐसा बनाना है कि हल्का फुलका भी हो हेलती भी हो और टेस्टी भी हो है तो सबसे पहले एक बावल में ले लिया है हमने ही सूजी एक कप सूज ली है दो बड़े चमच भर के उसमें ढही डाला है पानी डालके इसका बैटर तियार कर लेंगे इसको अच्छी से फेट लेंगे हम जितना अच्छा रहेगा इसकी तब तक ले लेते हैं एक पपाया और इस पपीते को चील के चोटे-चोटे-पीसिस में गट कर लेंगे आपका जो यह पपीता है वो कच्चा नहीं होना चाहिए पका हुआ हो और उसमें मिठास होनी चाहिए अब इसमें हम अपने टेस्ट के अकोडिंग मीठा डाल देंगे और इसे ब्लेंड कर लेंगे दूट डालके यह हमारा शेक बन के तेयार हो गया है हमारी जो सूजी थी उ पैन चैका परीवर्चा के चोटे चोटे से अथ पैयार कर लेंगे इस बार में बड़ा उथ पंब नहीं बना रही मिनी बना रही है हैं बनने में जाना टाइम लिएnow लेने नहीं दिकति नहीं होती है अधिवी जो फ़र्स टाइम बना रहे ना उनके लिए भी कोई दिक्कत नहीं आएगी और जो हमने सब्जियां काटके रखी थी उसको इनके उपर फैला देंगे और थोड़ासा हलकी हाथों से प्रेस कर देंगे ताकि वह उसके साथ चिपक जाए यह देखिए बच्चों को भी बहुत साइज का उसमें थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है जो बिगनर है उनके लिए और कुछ ही मिनट में हमारा यह हैल्दी टेस्टी साथ चटपटा सा जो ब्रेकफास्ट है या इवनिंग स्नेक्स होए वो तयार हो जाता है हमारा पापाया शेक भी रेड़ी है और लगा लिए हमन तो खुश हो कि स्कूल जाते हैं और लोटते टाइम भी खुश रहते हैं यह सोच कि दोपैर को लंच में क्या मिलने वाला है तो इसी बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं न कि जो हमारी खुशियों का ठीकाना है वो हमारे पेट सी हो की जाता है टेस्टी खाओ, हेल्दी और अपने माइंड को और मूड को हेल्दी रखो तो सुबह का जो ब्रेकफार्ट था वो तो इनको काफी पसंद आया अब हम आगे करेंगे अपनी लंच की तैयारी तो लंच टाइम से पहले ही पती देव का फोन आ गया कि भूख नहीं है कुछ हलका फुलका खाना है तो हम ब्राउन होने तक सेक लेंगे एक तरह से और फिर हमारा जो पानी गरम हो गया उसमें डाल के हम इस तरह से पकालेंगे मतलब पानी हमें अतना ही डालना है कि उसमें वह एब्जॉर्ब हो जाए और फिर इसके अंदर डाल देंगे हम शुगर पाउडर खांड बूरा कुछ जाल सकते हैं उपर से डाल ये देशी घी और ये हो गया हमारा मीठा तयार मीठा उनको बहुत पसंद आने वाला है मीठे के साथ थोड़ी नमकीन भी होनी चाहिए तो मैंने लिए ये नौरतन नमकीन इसके अंदर डालेंगे हम थोड़ी बारी कट हुई प्याज बारी कट ह हुए टमाटर और थोड़ी डालेंगे हरी मिर्ज, थोड़ी सी किश्मिस, स्वाद के नुसा नमक, थोड़ा साम्चुरप पॉडर और थोड़ा सा नीम्बू डाल देंगे हम इसके अंदर अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और ये हो गया हमारा हल्का फुलका सा लांच तैह क्योंकि भूक नहीं थी इसलिए बस हलका फुलका मीठा और चकपटा तेयार हो गया है तो पति देवा चुके हैं अपने कपड़े चेंज कर रहे हैं हमने ट्रे लगा दी है आके खा लेंगे खुश हो जाएंगे तो मेरी चोटी सी कोसिस उम्मीद करती हूं आप लोगों को प करते हैं हुआ…